हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. गर्भावस्था में हमें क्या चीज़ें खानी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए, इसकी कंप्लीट जानकारी होना काफ़ी ज़रूरी है। और देखिए, हमारा फ़र्ज़ भी यही बनता है कि कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ जो बच्चे के लिए अच्छी हैं या बच्चे के लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं और कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ जो उसके लिए अच्छी नहीं है, इन सब का एक कंप्लीट थॉरो हमें डिटेल पता होना चाहिए, क्योंकि हमारा पूरा जो भी हम खाते हैं उसका डायरेक्ट कनेक्शन हमारे बच्चे के डेवलपमेंट से होता है। तो इसी क्रम में इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए मैंने सोचा कि क्या पता लोगों के मन में ये क्वेश्चन आता है कि आप pregnancy में jamun का सेवन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मेरे मन में भी ये चीज़ें आती थी, तो मैंने सोचा कि ये डाउट आपकी क्लियर कर दूं। और साथ ही साथ एक कॉमन क्वेश्चन ये भी देखा जाता है कि क्या jamun खाने से त्वचा का रंग है वो काला पड़ जाता है, बच्चा सांवला होने लगता है, या फिर बच्चे के चेहरे पे काले धब्बे जैसे आने लगते हैं, डार्क पैचेस आते हैं, इन सब में क्या सच्चाई है, ये पूरी डिटेल बात इस वीडियो में करूंगी, इसलिए वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक एक बार ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि jamun में ऐसी क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। तो jamun जो होता है इस गर्मी के मौसम में काफ़ी बहुतायत मात्रा में मिलता है और लोगों का मन भी कर जाता है इसे खाने के लिए। लेकिन क्या गर्भावस्था में इसे खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, इसके लिए इसका रीज़न सुन लीजिए। इसमें होते हैं बहुत सारे ऐसे विटामिन्स और इतने सारे अच्छे एंजाइम्स जो कि आपके डाइजेशन में काफ़ी हेल्पफुल होती हैं, और साथ ही साथ इसमें इतने एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो कि आपको कैंसर कॉजिंग जो तत्व है उनसे फाइट करने में भी मदद मिलती है, या अन्य किसी तरह का इन्फेक्शन है उसे भी ये फाइट करता है बहुत अच्छे से। और रही बात, इसमें बहुत सारे ऐसे विटामिन्स होते हैं, साथ ही साथ कैल्शियम होते हैं, मैग्नीशियम होते हैं, प्लस पोटेशियम होते हैं, जो कि आपकी हड्डियों के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, आपके बच्चे की हड्डियों के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो ओवरऑल अगर बात की जाए तो इसमें बहुत अच्छे तत्व पाए जाते हैं, काफ़ी रिच होता है ये न्यूट्रिएंट से, जिससे आई साइट भी मजबूत होती है, अच्छी होती है। तो आपने देख लिए हैं इसके सारे बेनिफिट्स, लेकिन इसको, इसके अगर बेनिफिट्स आपको लेने हैं तो आपको इसको मिनिमम अमाउंट में ही खाना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है, चाहे वो आपके खाने पीने से रिलेटेड हो या आपकी कोई भी एक्टिविटीज़ हो। अगर आप किसी चीज़ का अति कर दोगे, कहा जाता है ना अति सर्वत्र वर्जते, तो उसका वो एडवर्स इफेक्ट भी दिखाने लगता है। तो अगर आप किसी चीज़ का अति अगर सेवन करिएगा तो मे बी आपको इंडाइजेशन भी हो सकती है, अपच वगैरह हो सकती है, जो कि आपके लिए सही नहीं है। अगर लिमिटेड क्वांटिटी में यूज़ करिएगा तो इसमें अच्छी एक प्रॉपर्टी ये भी मानी जाती है कि जिन महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज़ जैसी भी शिकायत है उनके लिए भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है, क्योंकि देखिए ये ग्लूकोज़ की मात्रा अराउंड थर्टी परसेंट तक कम कर सकता है।
और ये ग्लूकोज कंट्रोल करने में मदद करता है। तो जो महिलाएं चाहती हैं कि इस समय गर्भावस्था के दौरान उनका शुगर लेवल मेंटेन रहे, वो मिनिमम या लिमिटेड अमाउंट में jamun है इनका सेवन कर सकती हैं और ये बिल्कुल भी सेफ है। और रही बात आपके बच्चे के त्वचा को सांवला होने वाली बात, डार्क पैचेस पड़ने की बात, तो ये सरासर गलत है। ये साइंस इसको प्रूव नहीं करता है। आपके बच्चे का जो भी कलर है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जो माँ बाप रहते हैं उनका ही जो फीचर्स होता है वो बच्चे के अंदर जाता है। सारा खेल हेरिडिटी का है, जीन्स का है। आप जिस तरह के रहोगे आपका बच्चा भी उसी तरह का होगा, क्योंकि जीन्स ही इस फैक्टर को इन्फ्लुएंस करता है। बच्चे का जो त्वचा का कलर होता है उसका साफ होना या डल होना ये कम्प्लीटली हेरिडिटरी होता है, जैसे मैंने बताया। तो इस सब तरह की मिथ्स पे बिल्कुल मत पड़िए। अच्छे से सेफली लिमिटेड क्वांटिटी में आप jamun का सेवन करिए, ये काफ़ी आपके लिए हेल्दी रहता है। तो होप आपको ये कंप्लीट जानकारी मिली होगी और जो कि आपको बहुत पसंद आई होगी। और आपके फीडबैक मुझे मिलते हैं, कमेंट्स आप बहुत अच्छे अच्छे लिखते हैं, जिससे मुझे अंदर से काफ़ी मोटिवेशन मिलती है कुछ अच्छा करने की, आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियोस बनाने की। और जो भी व्यूवर्स जो पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको अगर चैनल पसंद आए तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अच्छे अच्छे वीडियोस दूंगी, अच्छी जानकारियाँ दूंगी, इसका वादा करती हूँ। तो thank you so much for watching Twins My World.